दोस्तों, यदि आपको एक ऐसा दोस्त मिले जो आपके सारे काम फटाफट निपटा दे, जैसे आपके ऑफिस का काम, आपके फिनेंस का काम, आपका लर्निंग, आपका ड्राफ्टिंग, डेटा एनालिसिस, कोडिंग और आपके मीटिंग से रिलेटेड इश्यूज और भी बहुत कुछ, वो भी बिना रुके, बिना थकावट के 24 आवर्स के लिए, तो कैसा रहेगा? हाँ दोस्तों, हम ऐसे ही दोस्त की बात करने वाले हैं जो कुछ दिनों से बहुत ही फेमस रहा है और तेज़ी से लोग उसकी ओर मूव कर रहे हैं। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं Ai मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे what is AI, AI होता क्या है। दूसरा हम डिस्कस करेंगे reason of its popularity. Third हम बात करेंगे इसके एडवांटेज की और फोर्थ हम लोग बात करेंगे इसके डिसएडवांटेज की। दोस्तों, मैं हूं लोकेश और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Bhardwaj Chemistry, जिसमें हम डे टू डे लाइफ की बात करते हैं। आप हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना कभी नहीं भूलें। दोस्तों, वीडियो बहुत ही कमाल का होने वाला है, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं Ai के ऐसे कारनामे जिनको देखने और सुनने के बाद आपके होश ज़रूर उड़ जाएंगे। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में, जिसमें आपके लिए बहुत कुछ है। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं Ai होता क्या है। देखिए, Ai एक Human मेड प्रोग्राम है जिसको अंडरस्टैंडिंग, थिंकिंग, लर्निंग से कैपेबल बनाया जाता है। मतलब जैसे हमारे और जंतुओं के बीच नेचुरल इंटेलिजेंसी होती है, इसी के विपरीत मशीनों द्वारा प्रदर्शित बुद्धि कृत्रिम बुद्धि कहलाती है या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी बोला जाता है। दोस्तों, Ai कंप्यूटर साइंस का एक सब डिवीजन है और इसकी जड़ें पूरी तरीके से कंप्यूटिंग सिस्टम पर आधारित हैं। Ai के मेन एम में डेटा को एनालाइज करना, कोडिंग करना, मेडिकल फील्ड में यूज करना, mental health, banking, finance, agriculture और ट्रांसपोर्टेशन के अलावा भी बहुत सारे ऐसे फील्ड्स हैं जिनमें इसको इजीली यूज किया जा रहा है। दोस्तों, मानव बुद्धि की नकल करने के लिए Machine learning का यूज किया जाता है। जैसे आपने बहुत सी फेमस साइट्स पर सीरी, एलेक्सा, टेस्ला कार और डिजिटल एप्लीकेशन जैसे नेटफ्लिक्स और अमेजॉन Ai के बेहतरीन उदाहरण हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा जब आप किसी ऑनलाइन साइट पर जाते हैं और वहां पर किसी प्रोडक्ट को आप सर्च करते हैं, वहां पे Ai बेस्ड एक ऑप्शन होता है जो आपका हेल्प करता है। जैसे अमेजॉन की बात करें तो वहाँ पे एलेक्सा नाम से वो Ai टूल दिया जाता है जो आपके अकॉर्डिंग प्रोडक्ट को सर्च करके फटाफट देता है।
दोस्तों, Ai का यूज़ हम डेली लाइफ में भी करते हैं, जिसमें चैटबॉट, सर्च इंजन, इंडस्ट्रीज और रोबोट्स में होता है, जिसमें डेटा को एनालाइज किया जाता है और उसे मल्टीपर्पज़ फील्ड में यूज करते हैं। दोस्तों, हम लोग जो गूगल पर सर्च करते हैं उसमें हमें जो भी सर्च का रिजल्ट होता है वो पहले से उपलब्ध या फीडेड डेटा में से ही उपलब्ध होता है या दिया जाता है। बट Ai में डेटा को पहले एनालाइज किया जाता है और एक ही क्वेश्चन के कई तरीके के आंसर दिए जा सकते हैं, जिसमें आपका काम बहुत ही सरल हो जाता है। दोस्तों, इसके बेहतरीन उदाहरण की बात करें तो Chat gpt है, जिसमें आप किसी भी तरीके के क्वेश्चन के आंसर पलक झपकते ही पा सकते हैं। फिर चाहे वो रेसिपी बनाना हो, डेली वर्क हो आपका, ऑफिस का वर्क हो, कोई स्क्रिप्ट हो, रिसर्च हो, थीसिस हो या फिर कोई अन्य काम, बिना एरर के आपको करके देता है। इसके पीछे आखिर कौन है? तो वो है Ai। दोस्तों, डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज को बेनिफिट देने के लिए Ai को कंटिन्यूअसली डेवलप किया जा रहा है। मशीन को maths, computer science, learning science, psychology के अलावा क्रॉस डिसिप्लिनरी आइडियाज़ को यूज करके प्रोसेस किया जा रहा है। दोस्तों, Ai के स्ट्रक्चर में एल्गोरिदम का मेन रोल होता है, जिसमें किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने या किसी काम को करने के लिए डायरेक्शंस का एक ग्रुप होता है, जिसमें हम कह सकते हैं कि एल्गोरिदम एक नुस्खा है, जिसमें व्यंजन या हम कह सकते हैं भोजन तैयार करने के डायरेक्शंस होते हैं। दोस्तों, अब हम लोग बातचीत करने वाले हैं इसके अनुप्रयोग या यूजेस के संदर्भ में। दोस्तों, Ai के यूज़ ने पूरे संसार में एक क्रांति की शुरुआत कर दी है, जिसमें एक छोटे से छोटे काम से लेकर बहुत बड़े कार्य तक रिसर्च होने लगे हैं। जैसे मेडिकल में हम देखें तो new research, surgical activities, disease को आइडेंटिफाई करना, मेडिसिन कैसे लेना है। इसके अलावा आजकल रोबोटिक सर्जरी भी होने लगी है। इसके अलावा Ai से शतरंज खेलने और कंप्यूटर सेल्फ ड्राइविंग कार भी शामिल है। दोस्तों, सेल्फ ड्राइविंग कारों के लिए कंप्यूटर सिस्टम को Ai से अपडेट किया जाता है, जिसके बाद में एनालाइज डेटा से बिना किसी एक्सीडेंट और एरर से आपको सेफली अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचाया जाता है। दोस्तों, Ai का अगला यूज फाइनेंस में किया जाता है, जहां बैंकिंग और फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ को फाइंड आउट करने के लिए और फ्रॉड्स को रोकने और आइडेंटिफाई करने के लिए Ai से मदद लिया जाता है। रोबोट्स में Ai का यूज किया जाता है, जिसमें 24/7 इंडस्ट्रीज में लेबर वर्क होता रहता है और प्रोडक्शन बढ़ाया जाता है। दोस्तों, Ai की मदद से एग्रीकल्चर फील्ड में भी एक नई शुरुआत हुई है, जिसमें क्रॉप्स का प्रोडक्शन बढ़ने के साथ-साथ न्यू टेक्निक्स को भी यूज किया जा रहा है। Ai का यूज़ अंतहीन है। यहाँ केवल हमने इसके मेन एडवांटेजेस को ही डिस्कस किया है।
दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कौन-कौन से ऐसे डिसएडवांटेजेस हैं जो Ai से हो सकते हैं। दोस्तों, Ai के इंपॉर्टेंट यूजेस के साथ-साथ इसके बहुत सारे डिसएडवांटेजेस भी हैं, जिसमें सबसे पहले बात करें तो Jobs पर खतरा मंडराने लगा है, क्योंकि बहुत सारा काम जो पहले मेन पावर से होता था अब चुटकियों में होने लगा है। लेकिन फिर भी एडवांस टेक्नोलॉजी का होना बहुत ज़रूरी है और वहाँ मेन पावर की ज़रूरत होती है। दोस्तों, नंबर दो पे बात करें तो Ai के अंदर डेटा एनालाइज ही सब कुछ होता है। क्या ईमानदारी है, क्या बेईमानी है, ये पता नहीं चलता है, जिससे हैकर्स इसका फ़ायदा उठा सकते हैं और हमें प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों, आगे बात करें तो हमको साइबर क्रिमिनल्स पर पैनी नज़र रखनी होगी, जिससे फ्रॉड से बचा जा सके। दोस्तों, आगे बात करें तो हम देखेंगे कि हमारे जो स्किल्स हैं वो इससे बुरी तरीके से प्रभावित होंगे, क्योंकि सारा काम Ai करके देगा तो फिर हम करेंगे क्या। जैसे Chat gpt की बात करते हैं, लोग टाइटल पुट करके पूरा स्क्रिप्ट बना लेते हैं और उसको यूज करते हैं। मतलब हमारा इमेजिनेशन पावर कुछ काम नहीं आएगा या हम इमेजिनेशन कर ही नहीं पाएंगे, जिससे हमें स्किल्ड मैन पावर मिलेगा ही नहीं। दोस्तों, openai ने अपना Chat gpt टूल 2022 के अंत में जारी किया था, जिसने कुछ महीनों में ही लाखों यूजर्स को अपनी ओर खींच लिया है और तेजी से फेमस हुआ है, जहां हम हमारे से रिलेटेड कंटेंट को सर्च कर सकते हैं। दोस्तों, एक समान के रूप में Ai और इसके प्रभावों के बारे में बातचीत करना ज़रूरी है। इसके लिए हमें मिलकर काम करना होगा जो Ai के दुष्परिणामों से बचा सकता है। साथ ही इससे हमारे गोपनीय सुरक्षा और मौलिक अधिकारों की भी रक्षा होगी। दोस्तों, आप सभी का भविष्य की शुभकामनाओं की यात्रा में शामिल होने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप भी Ai की संभावनाओं को तराशते रहें। धन्यवाद।